अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Gulzar Munawar, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे al Habib digital account opening के ऊपर किस तरह हम इजीली घर बैठे कर सकते हैं और इसके क्या फीचर्स हैं। Let's start. स्टार्ट करेंगे with the features of Al Habib digital account opening. क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं, क्या सहूलियात होंगी bank al Habib के कस्टमर्स के लिए। तो सबसे पहले जो रिक्वायरमेंट bank al Habib की होगी वो ये है कि रेजिडेंट पाकिस्तानी हो जो al Habib digital account opening करने जा रहा है। नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानी के लिए already State Bank of Pakistan की तरफ से तमाम बैंक्स तकरीबन रोशन डिजिटल अकाउंट ओपन करवा रही है। लिहाजा al Habib digital account opening जो कि लोकल अकाउंट ओपनिंग है विद इन पाकिस्तान, पाकिस्तानी अपने घर बैठ के अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो पहली शर्त यह है कि आप क्या हो, रेजिडेंट पाकिस्तानी हो। दूसरा ये कि आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं इंडिविजुअल कैपेसिटी में, यानी जॉइंट अकाउंट अभी आप फ़िलहाल ओपन नहीं कर सकते। सेकेंडली आप माइनर अकाउंट ओपन कर सकते हैं जिसको यंग सेवर अकाउंट कहते हैं। फेज़ वन है क्योंकि अभी आज ही लॉन्च हुई है फर्स्ट जनवरी 2022 को, तो ये फ़ेज़ वन है, इसलिए अभी स्टार्ट के अंदर जो है वो अकाउंट ओपनिंग सिर्फ इंडिविजुअली हो सकती है, यानी सिंगल अकाउंट होल्डर हो सकता है। जो कि फ्यूचर में बैंक की तरफ से ऐलान हुआ है कि फ्यूचर में जो है वो इसको हम जॉइंट कैटेगरी के अंदर और मल्टीपल जो कैटेगरीज हैं उसको मज़ीद ऐड किया जाएगा। उसके बाद आ जाएँ तीसरे पॉइंट के ऊपर, तो al Habib डिजिटल अकाउंट आप ओपन कर सकते हैं चार करेंसीज़ के अंदर, पाकिस्तानी रुपी में, यूएस डॉलर में, पाउंड के अंदर, यूरो के अंदर। तो आप al Habib डिजिटल अकाउंट तो चार करेंसीज़ के अंदर ओपन कर सकते हैं, जबकि al Habib आसान डिजिटल अकाउंट जिसके अंदर सोर्स ऑफ फंड की रिक्वायरमेंट नहीं होती, तो वो आप ओपन करेंगे ओनली पाकिस्तानी रुपी के अंदर। उसके बाद फिफ्थ पॉइंट आप देख सकते हैं, दोनों इस्लामिक एंड कन्वेंशनल दोनों टाइप्स जो है वो आपके लिए अवेलेबल होंगी, क्योंकि bank al Habib के अंदर जो है वो इस्लामिक डिवीज़न सेपरेट काम करता है और कन्वेंशनल डिवीज़न सेपरेट काम करता है। तो आपके लिए दोनों अकाउंट की जो वेरिएंट्स है वो आपके पास अवेलेबल होंगे। आप चाहे तो इस्लामिक की कैटेगरी में अकाउंट ओपन करें या चाहे तो कन्वेंशनल अकाउंट टाइप की कैटेगरी में आप ओपन करना चाहें कर सकते हैं। सिक्स पॉइंट ये है कि आपके लिए कोई बैलेंस की रिक्वायरमेंट नहीं है कि आपने मिनिमम इतना बैलेंस रखना है या मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है। सिर्फ आसान अकाउंट में जो कि लिमिट स्टेट बैंक की तरफ से दी गई है दैट इज़ पाँच लाख रुपए आप रख सकते हैं। बाकी जो normal al Habib digital account है उसके अंदर कोई बैलेंस की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप जितना रखना चाहें, जितना बिल्कुल ज़ीरो बैलेंस से भी आप ओपन कर सकते हैं। सेवन पॉइंट, अकाउंट होल्डर अवेल कर सकता है वो तमाम सहूलियात जो अकाउंट होल्डर बैंक जाके अकाउंट ओपन करने के बाद सहूलियात रिसीव करता है, जैसे एटीएम कार्ड की सहूलत है, नेट बैंकिंग की सहूलत है, मोबाइल बैंकिंग है, एसएमएस अलर्ट है, ई स्टेटमेंट है। ये वो तमाम चीज़ें हैं जो ऑलरेडी जो कस्टमर बैंक विजिट करके अकाउंट ओपन करता है वो सारी सहूलियात वो यहाँ से भी इजीली घर में बैठ के अकाउंट ओपन करके ले सकता है। उसके बाद आठवां पॉइंट आप देख सकते हैं नंबर एट पे, दो वर्किंग डेज़ का इन्होंने टाइम पीरियड दिया है कि दो वर्किंग डेज़ के बाद आपका अकाउंट जो है वो आफ्टर स्क्रूटनी, क्योंकि हम जब फॉर्म्स वगैरह अपलोड करेंगे, यानी कि जो कस्टमर है वो अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करेगा तो उसको उसकी स्क्रूटनी होती है बैंक की तरफ से, उसको चेक किया जाता है, वेरीफाई किया जाता है, देन उसके बाद जो है वो कंप्लीट अकाउंट ओपनिंग होती है। इसके बाद आप देख सकते हैं nine point customer will be facilitated on their request at their premises. In case अगर कस्टमर कोई प्रॉब्लम हो रही है तो कस्टमर जो है वो अपने प्रेमिस पे रिक्वेस्ट कर सकता है कि भैया मेरी जगह पे या मेरी लोकेशन पे आप किसी को भेजें एज अ हेल्पर, तो बैंक जो है वो अपनी पॉलिसी के अकॉर्डिंग जो पर्सन नियर होगा उसको वो कांटेक्ट करके कम्युनिकेट करके आप तक पहुंचा देगा और कस्टमर को इस तरह भी फैसिलिटेट किया जा सकता है। इसके अलावा कस्टमर की फैसिलिटेशन के लिए 24 आवर्स का जो कॉल सेंटर है उसका नंबर भी है zero two one triple one zero one four zero one four. वहाँ पर भी आप जो है वो 24 आवर्स कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वहाँ से भी आप कहीं पर अगर आप अटक रहे हैं अकाउंट ओपनिंग के लिए या कोई कन्फ्यूजन है तो वहाँ पर भी आप पूछ सकते हैं। अच्छा, जैसा कि मैंने आपसे ऊपर तज़किरा किया, joint account category second phase के अंदर लॉन्च होगी। अभी ये फर्स्ट फेज़ है, तो इस वक्त जो है फिल वक्त जो है इन्होंने इंडिविजुअल, सिंगली और माइनर ये दो कैटेगरीज रखी है। माइनर अकाउंट और इंडिविजुअल कैटेगरी में सिंगल अकाउंट जो है वो खुल सकता है, ज्वाइंट अकाउंट नहीं खुल सकता। और दूसरा आसान डिजिटल रेमिटेंस अकाउंट और फ्रीलांस digital account, ये दोनों जो है वो बहुत जल्द सून जो है वो लॉन्च होने जा रहे हैं, जो कि मैनेजमेंट की तरफ से अनाउंसमेंट हुई है। तो होपफुली आसान digital remittance account and freelance digital account जो है वो बहुत जल्द सून जो है वो लॉन्च होगा, सेम इसी कैटेगरी के अंदर, digital account opening के अंदर। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं कि किस तरह आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो आपको एक लिंक स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, आपने इस लिंक को अपने वेब ब्राउज़र में लिखना है। मैं आपको ये लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो आप क्रोम पे या जो भी आप वेब ब्राउज़र यूज़ करते हैं, मोजिला या फायरफॉक्स, जो भी आप यूज़ करते हैं, उस पर आप इस लिंक को पेस्ट करेंगे। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आपके पास स्क्रीन जो है वो इस तरह की खुल रही होगी। अब इस स्क्रीन में तीन चीज़ें हैं आपके पास। अगर आप नए कस्टमर हैं तो आप अपने एप्लीकेशन को प्रोसेस कर सकते हैं, यानी कि अकाउंट ओपनिंग स्टार्ट कर सकते हैं। आपने अकाउंट ओपनिंग स्टार्ट की थी, दरमियान में इंटरनेट का कोई इशू हो गया या कोई डॉक्यूमेंट आपका पेंडिंग में रह गया, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। बाद में जब आएंगे तो ये रिज्यूम आप कर सकते हैं अपने एप्लीकेशन को, जहाँ से आपने छोड़ा था वहाँ से आगे आप कंटिन्यू करना चाहें तो आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। ये जो थर्ड ऑप्शन है ये है अकाउंट मेंटेनेंस का। अकाउंट मेंटेनेंस से मुराद ये है कि लेट सपोज मेरा अकाउंट है al habib में, मेरा मोबाइल नंबर गलत डला हुआ है तो मैं मोबाइल नंबर यहाँ से अपडेट करवा सकता हूँ, या मैं अपना ईमेल एड्रेस चेंज कर दिया है तो मैं ईमेल एड्रेस यहाँ से अपडेट कर सकता हूँ, या मैंने अपना एड्रेस चेंज किया तो एड्रेस वगैरह जो यानी कि रिकॉर्ड के हवाले से जो चीज़ें आपकी अकाउंट के अंदर पहले से डल गई हैं उसको आपने चेंज करना है, अपडेट करवाना है, तो आप ये ऑप्शन यूज़ करेंगे। फिल वक्त हमारा फोकस होगा start application process for a new customer, नए कस्टमर के लिए एप्लीकेशन हम किस तरह प्रोसेस कर सकते हैं।
बहुत सिंपल से स्टेप्स हैं, टोटल आठ स्टेप्स हैं। आप जैसे ही स्टार्ट एप्लीकेशन प्रोसेस पे क्लिक करेंगे तो सबसे पहला जो आपके पास सबसे पहली विंडो खुलेगी उसमें आपसे पूछा जाएगा कि आपने इंडिविजुअल सेलेक्ट करना है या माइनर सेलेक्ट करना है, यानी आप माइनर हैं या आप जो है वो अबव एटीन हैं और आप अपना इंडिविजुअल अकाउंट खोलना चाह रहे हैं, तो आप उस पर क्लिक करेंगे एज अकॉर्डिंग जो आप चाह रहे हैं। फिर उसके बाद सेकंड स्टेप में आपने अपना कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन डालना है। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में आपकी ईमेल एड्रेस, आपका कॉन्टैक्ट नंबर, आपका जो एड्रेस है, होम एड्रेस, वो सारी चीज़ें उसके अंदर आ रही होंगी। फिर उसके बाद फिर आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपके पास पूछा जाएगा आपसे कि आप जो है वो अपना बैंकिंग मोड बताएं, आप कन्वेंशनल में अकाउंट खुलवाना चाह रहे हैं या इस्लामिक में, तो आप उसमें से एक सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि प्रेफर्ड ब्रांच क्या है आपकी, अपने घर के करीब भी कोई ब्रांच रखिएगा क्योंकि हो सकता है फ्यूचर में आपको कोई हेल्प वगैरह रिक्वायर्ड हो तो आप अपनी ब्रांच जा सकें। फिफ्थ पे आपसे आपकी पर्सनल डिटेल पूछी जाएगी, mother name, father name, next of kin कौन है, वाइफ का क्या नाम है, मैरिड है, अनमेरिड है, ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। उसके बाद सिक्स नंबर पे टर्म्स एंड कंडीशन है बैंक की, उसको आपको एक्सेप्ट करना होगा। देन लास्ट स्टेप के अंदर, सेकंड लास्ट स्टेप के अंदर आपको जो है वो अपना सिग्नेचर आपने अपलोड करना है, जो साइन आप चाहते हैं अपने अकाउंट में हो, और आपके जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, आप डॉक्यूमेंट्स वेरी करते हैं। अगर आप Housewife हैं तो आपके लिए डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स होंगे, अगर आप Student हैं तो आपके लिए डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स होंगे, अगर आप salaried पर्सन हैं तो आपके लिए डिफरेंट डॉक्यूमेंट्स होंगे। इन सब पे पूरी वीडियो बनी हुई मेरी, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप उसको देख लीजिएगा और अकॉर्डिंगली जो है वो डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड कीजिएगा। और बाकी आपके पास जो स्क्रीन आ रही होगी उसके ऊपर भी चीज़ें मेंशन होंगी। इसके बाद जो रिक्वायरमेंट है सिग्नेचर एंड डॉक्यूमेंट्स के बाद जो आठवां स्टेप है वो है आपका एक लाइव इमेज लिया जाएगा। इसके बारे में मैं अभी इस वक्त कंफर्म नहीं कह सकता क्योंकि मैंने अभी तक ये वाली अकाउंट ओपनिंग की नहीं है, क्योंकि आज ही लॉन्च हुआ है। तो एज़ पर माय नॉलेज शायद आपसे लिया जाएगा ताकि इस चीज़ को कंफर्म किया जा सके कि अकाउंट होल्डर ही अपने अकाउंट को प्रोसेस कर रहा है, यानी वो अलाइव है या नहीं है। नॉर्मली बैंक में आप जाते हैं तो आपसे बायोमेट्रिक लिया जाता है जो कि इस चीज़ की निशानदेही करता है कि आप अलाइव हैं। तो इसके भी चांसेस हैं कि आपका जो है वो लाइव एक पिक्चर लिया जाए। तो आप जो है कोशिश कीजिएगा कि अकाउंट ओपनिंग के एंड तक अपने आप को वेल ड्रेस करके या वेल फेस करके आप अपनी एक पिक्चर जो है वो अपलोड कीजिएगा। तो इस तरह आपका प्रोसेस फर्स्ट स्टेप जो कि एप्लीकेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा और उसके दो दिन बाद आपका अकाउंट एक्टिव हो जाएगा। आई होप कि आपको यहाँ तक की चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। Thank you so much for watching the video.